Corona वायरस संक्रमण को देखते हुए केंद्र सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सरकार ने जनवरी-फरवरी में CBSE बोर्ड की परीक्षाएं न कराने का फैसला लिया। केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने यह घोषणा की। परीक्षा की तारीखों को लेकर बाद में ऐलान किया जाएगा। वहीं इसके साथ ही केंद्रीय मंत्री ने शिक्षा संवाद के 22वें संस्करण के तहत शिक्षकों के साथ लाइव इंटरैक्शन में ऑनलाइन शिक्षा, बोर्ड परीक्षा, प्रवेश परीक्षा, मूल्यांकन के स्वरूप, शिक्षकों की ट्रेनिंग और शिक्षा संबंधी अन्य मुद्दों पर विस्तृत बातचीत की। इस शिक्षा संवाद में देश भर के हजारों शिक्षकों ने हिस्सा लिया और शिक्षा संबंधी विभिन्न मुद्दों पर कई सवाल किए, जिसके जवाब देकर शिक्षा मंत्री ने सभी की आशंकाओं और चिंताओं को दूर किया।
रहे और उसी का परिणाम है कि आज इतना बड़ा जो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है, उस लोकतांत्रिक देश की में शिक्षा का व्यवस्था अस्त व्यस्त नहीं हुई। और जैसे कि ये बहुत सारे देशों ने अपने को एक एक साल पीछे कर दिया और स्कूलों को टोटली बंद कर दिया, परीक्षाओं को निरस्त कर दिया। और ये आप में ही ताकत थी कि जब आपसे परामर्श हुआ तो आपके बहुत अच्छे सुझाव आए और आपने कहा कि नहीं, आपने एक योद्धा की जैसी भूमिका आपने निभाई और हमने परीक्षाएं भी करवाई, छात्र का समय वर्ष बर्बाद नहीं जाने दिया और आप चट्टान की तरह उसके पीछे खड़े रहे। अध्यापक और अभिभावक ने उस बच्चे को पूरी तरीके से बहुत अच्छे तरीके से।
देश दुनिया की खबरों के लिए ANB न्यूज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।